जय गौ माता, वंदे मातरम साथियों। ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान में आपका हार्दिक स्वागत है। मित्रों, जैसा कि हमें पता है कि आज की जो भारतीय भारत में जो स्थिति बनी रखी है, इस स्थिति के अंदर और लॉकडाउन की स्थिति है और हम सब घर के अंदर ही अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, जैसा कि भारत सरकार का आदेश है। इस स्थिति में सबसे ज़्यादा हमारे संस्थान से जो जुड़े हुए कैंसर पीड़ित भाई और बहन हैं, जिनका चिकित्सा अपने संस्थान से चल रही है, उनको बहुत ही परेशानी उठानी पड़ रही है कि उनकी जो महीने, लगभग एक महीने की मेडिसिन संस्थान द्वारा भेजी जाती है, वो मेडिसिन पूरी होने के बाद हम नेक्स्ट उनको मेडिसिन कुरियर नहीं कर पा रहे हैं। जब तक लॉकडाउन नहीं खुलता तब तक आप को उन्हीं मेडिसिन, जो मेडिसिन आपके पास बची है उनका प्रयोग लीजिए। और उसके अलावा अभी क्या करना है, जिस तरह से हमारे पास लगातार कॉल आ रहे थे और उस कॉल में हम बता भी रहे थे कि आप इस तरह से सामंजस्य बिठा सकते हैं। अभी आपको जो विशेष करना है उसकी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। इसके अंदर सबसे पहले हमें जो हरी पत्तियों का जूस बताया गया है ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान की ओर से, अपने संस्थान की ओर से जो आपको जूस बताया गया है कि हरी पत्तियों का जूस, जिसमें हम अलग अलग पेड़ और पौधों की पत्तियाँ लेके जूस बनाते हैं, ग्रीन जूस, उसको कंटिन्यू रखना है। वो आपके रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाए रखेगा, जिससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी रहेगी तो किसी भी तरह का वायरस और जो दिक्कतें हो रही हैं, जो जिस तरह का ट्रीटमेंट चल रहा है आपका, उसमें भी काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। नेक्स्ट है गौमूत्र, ताज़ा गौमूत्र, देशी गाय का ताज़ा गौमूत्र लेना है। और आपको यहाँ से आरोग्य काढ़ा, आरोग्य काढ़ा जो दिया गया था, अगर वो काढ़ा आपके पास है तो उसको किस तरह से बनाना है वो विधि आपको बता रखी है। अगर आपका आरोग्य काढ़ा ख़त्म हो चुका है तो देशी गाय के गौमूत्र को देशी हल्दी के साथ बनाना है, जो जैविक हल्दी अपने संस्थान द्वारा आपको प्रदान की गई थी। इसके अलावा आपको हरी साग सब्जियाँ और हरे फल फ्रूट का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करना है। अन्न का सेवन के लिए आपको मनाही की गई थी। इसके अलावा जो भी आपको भोजन के लिए डाइट चार्ट दिए गए, आहार चार्ट दिया गया, उसका आपको पालन करना है। और मित्रों, मैं इसी जो स्थिति बनी रही है, बन रही है, इसको देखते हुए ये प्रतीत हो रहा है कि ये लॉकडाउन कुछ दिन आगे बढ़ सकता है या नहीं भी हो सकता है। लेकिन जब भी लॉकडाउन खुल जाएगा तो तुरंत आगे की कार्रवाई की जाएगी। जितने भाई बहनों ने कॉल करके बता रखा है मेडिसिन्स का, उनको भी यहाँ से कोरियर भेज दिए जाएंगे। अपना धैर्य बनाए रखें। आपको किसी भी तरह की दिक्कत होने पे आप तुरंत ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान कॉल करें और आपको जो मेरे व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पे शो हो रहे हैं, इन पे आप तुरंत मैसेज कर सकते हैं। किसी भी तरह से आप पीड़ित हो, कोई भी रोग हो, किसी भी तरह का असाध्य रोग हो, आप जानकारी ले सकते हैं। ज्योतिर्मय गौमृत संस्थान आपके लिए चौबीस घंटा सेवाएं उपलब्ध है।
और एक बात मित्रों कि हमारे संस्थान द्वारा जो बताया जा रहा है कि वायरल इन्फेक्शन के कारण और जो कैंसर पीड़ित पेशेंट्स हैं उनको इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है, मौसम चेंज होता है, इसके कारण दिक्कतें हो रही, फीवर रहता है, हल्का सा बुखार रहता है और बच्चों में भी बड़ों में भी हल्का हल्का बुखार रहता है, तो वो भयभीत हो जाते हैं कहीं ये कोरोना वायरस तो नहीं है। ये नॉर्मल जो भी वायरस हैं या जैसे भी एनवायरनमेंट चेंज होता है तो सभी तरह का सिम्टम खांसी या जुकाम होना कोरोना वायरस नहीं हो सकता। तो कॉमन वायरस से बचने के लिए और अपनी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी करने के लिए कालमेघ अर्क का प्रयोग कर सकते हैं। अपने संस्थान से संस्थान ने अभी एक नई औषधि लॉन्च की है कालमेघ अर्क, जो मैं आपको बताना जा रहा हूँ आज। ये अपने संस्थान का है कालमेघ अर्क। जैसे आप गिलोय, तुलसी और नीम का अर्क लेते थे, वो भी इम्यूनिटी बूस्टर है, लेकिन कालमेघ बुखार के लिए विशेष बताया गया है आयुर्वेद में, इसीलिए इसमें कालमेघ कालमेघ के साथ अदरक और तुलसी का गुणों का समावेश है। इसको लेने का तरीका वही है, बीस एम एल आधा ग्लास पानी में सुबह शाम। ये बड़ों के लिए डोज बताई गई है, छोटों के लिए अलग है, जिस जिस एज के अनुसार अलग अलग होगा। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और नित्य अग्निहोत्र कीजिए। अग्निहोत्र से आप अपने आप को, परिवार को और समाज को सुरक्षित कर रहे हैं।